गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स सभी ने बुक्स खरीद लिये ना पर्चेस कर लिये चलिए आज की बुक और कॉपी आज आज आपका क्राप्ट का टर्ण है इसलिए क्राप्ट की बुक्स अब लोग निकालेंगे और क्राप्ट में ये वाली बुक होनी चाहिए और इसके बाद हम क्राप्ट में ओपिन करेंगे पेज नमबर 3 सभी ने ओपिन कर लिया अब इसमें ये क्या बना हुआ है सभी को दिख रहा है क्या है कैली फ्लॉबर ठीक है अब इसमें हम लोगों को क्या करना है उपर लिखा हुआ है पेस्ट कॉर्टन ओन दा कैली फ्लॉबर हम लोगों को इसमें पेस्ट करना है क्या कॉर्टन सारे बच्चे कॉर्टन पेस्ट करेंगे आपकी उसमें कॉर्टन इसमें जो सामान निकला हुआ है उसमें cotton दे रखी है है ना इसमें कुछ सामान निकला है ना आपके craft book में उसमें देखिए cotton होगी और cotton आप लोग निकाल लीजिए देखिए इस तरह से मैंने cotton को लिया और cotton को मैं यहाँ पेस्ट करने के लिए सब सपहले हम क्या करेंगे फैविकॉल लगाएंगे देखिए फैविकॉल मैंने लगाई और अब cotton पेस्ट करेगी मैं लेकिन cotton आपको बहुत जादा जादा cotton नहीं लगाना है बस cotton लगाएंगे और हलका से उसको ऐसे फुला की लगाएंगे ऐसे जैसे यह cotton फूली फूली लगे आपको हाँ से दबाना नहीं है इसको ठीक है इस तरह से कोई भी हाँ से नहीं दबाएगा पेस्ट करने के बाद वह अपने आप ही पेस्ट हो जाएगी ठीक है और यदि आपके सामान में यदि cotton नहीं निकली है तो सभी के घरों में cotton होगी ओल्मोस्ट ठीक है यह देखिए इस तरह से मैम का यह कैली फ्लॉवर तैयार हो गया है अब आप इसको यह देखिए मैमने इसमें क्या किया है मैमने इस तरह से दबाया नहीं है आपको भी नहीं दबाना है ठीक है यह देखिए आपका यह रेडियो हो गया रेडियो हो गया ना कैली फ्लॉवर अच्छा लग रहा है चलिए आप भी इसी तरह से तयार करिए और अच्छा-च्छा सा सुन्दर सा बना के मैम को सेंड करिए ठीक है मैम आपका वेट करेगी ठीक है जल्दी से भेजिएगा ओके थैंक यू